हेलो बच्चों, सबको राम राम। आपके Anu Ma'am की तरफ से अब एडमिट कार्ड भी आ चुका है, अब पेपर में लग जाना है। बहुत टाइम बचा नहीं है हमारे पास और ना ही आपके पास, ना ही हमें पढ़ाने के लिए बहुत टाइम है, ना ही आपके पास पढ़ने के लिए बहुत टाइम है। हम तो फिर भी आपकी अगर हम, अ, इंडिविजुअलिटी बात कर लें, अलग-अलग फैकल्टी की बात कर लें, तो मैथ्स वाला मैथ्स पढ़ा रहा है, केमिस्ट्री वाला केमिस्ट्री पढ़ा रहा है, फिजिक्स वाला फिजिक्स, हम अपना थोप रहे हैं आपके ऊपर, पर ऐसा नहीं है, हम कर तो आप ही के लिए रहे। अब बात कर लेते हैं कि अब आपके पेपर तो स्टार्ट होने वाले हैं। मैम पेपर स्टार्ट होने वाला है ट्वेंटी से, हमारा कुछ हुआ भी नहीं है, पढ़ाई भी नहीं किया है अभी तक, कुछ भी नहीं हुआ है मैम, अब क्या करें? रिवीजन तो छोड़ ही दो आप, मतलब कैसे करेंगे, मतलब मैथ्स का ही बता दो आप। मैथ्स तो मैम नाइन्थ ऑफ मार्च को है, लेकिन उसके पहले केमिस्ट्री, इंग्लिश, फिजिक्स के पेपर स्टार्ट है, अब तो हम उस पर टाइम देंगे। थाम थाम थाम, हाँ मतलब एनसीसी में हमारे ऐसे कहते हैं थाम, रुक जाओ, तो रुक जाओ थोड़ा सा, पेशेंस, सांस लो थोड़ा सा, जो बहुत ज़रूरी है। हम हैं, बिल्कुल टेंशन छोड़ दो। हाँ तो क्वेश्चन हमारा ये है कि मैम प्रॉब्लम मैथ्स में अस्सी में से अस्सी कैसे लाया जाए। अगर हम बात करें, यहाँ पे क्वेश्चन मार्क भी बना देते हैं अच्छा सा प्यारा सा कि कैसे लाया जाए, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बता दो मैं। अब हम बात करते हैं, डोंट वरी, हम हैं आपके साथ, हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते हैं। आप बस इतना कर लो, कितना कर लो मैम बता तो दो कितना करना है, यही सुन रहे हैं, बस इतना कर लो उतना कर लो, पेशेंस रखो। अभी इतना टाइम वेस्ट कर दिया, ठीक है, जो भी हो गया सब पहले भूल जाओ, माइंड को कॉन्सेंट्रेट करो, लोगों से डिस्टेंस मेंटेन करो, बस शांति से एक जगह बैठ जाओ, ठीक है, एक रूम लो मस्त एकदम शांति वाली, वहाँ बैठ के पढ़ाई शुरू करो। आपको सिर्फ पढ़ना है, कंटेंट आपको हम देंगे, कंटेंट जो भी बनेगा वो हम देंगे, आपको प्रैक्टिस हम खुद करवाएँगे, एफर्ट हम डालेंगे एटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट, आपको थर्टी टू ट्वेंटी परसेंट चीज़ें बस खुद से करना है। मतलब करना क्या, बस आपको प्रैक्टिस देख के करना है, आपको अलग से अब क्या मैम पी वाई क्यूज कहाँ से लें, ये कहाँ से लें, सैम्पल पेपर कहाँ से सॉल्व करें, कैसे सॉल्व करें, अब आपको ये कुछ नहीं करना है, ये सब हम आपको खुद करवाने वाले हैं। तो कैसे अस्सी में अस्सी लाया जा सकता है, अभी भी चांसेज हैं कि हाँ अस्सी में अस्सी लाया जा सकता है। इसके लिए आपको आज से सीरियस होना पड़ेगा, अभी से ही लगना पड़ेगा, सब कुछ छोड़ना पड़ेगा, पढ़ाई को टॉप प्रायोरिटी बनानी पड़ेगी, उसके बाद ही ये हो पाएगा। ऐसा कहते हैं ना बच्चा कि अगर आपने कुछ छोड़ा ही नहीं, मतलब आपने जब योग क्या कहते हैं उसको, आ, आ, कुछ पाने के लिए कुछ खोया ही नहीं, तो फिर पाएँगे कैसे बच्चा? आपने वो अपनी आदतें बदली ही नहीं जो आपको छोड़ देनी चाहिए, तो आप कुछ कैसे पाओगे? तो कुछ भी अच्छा पाना है ना तो आपको कुछ अच्छा छोड़ना पड़ेगा। अच्छा मतलब आपको बहुत अच्छा लगता होगा फ़ोन चलाना, आपको बहुत अच्छा लगता होगा सोना, तो बच्चा ये छोड़ना पड़ेगा, तब कुछ अच्छा मिल सकता है। जिनको अच्छा मिला हुआ है ना, वो उनको ऐसे ही नहीं थाली में सर्व हो गया है कि लीजिए ये आपका है। बात करते हैं कैसे करेंगे।
बहुत सारे रील्स देखे होंगे आप लोगों ने, बहुत सारे रील्स, बहुत सारे शॉर्ट्स, बहुत देखा होगा कि कंप्लीट कर लो सिलेबस, एनसीईआरटी गॉड है cbse बोर्ड के लिए, पीवाईक्यू सॉल्व कर लो, रिवीजन एंड प्रैक्टिस कर लो। अब ये खुद से नहीं हो सकता, अब ये हमसे तो नहीं हो सकता, अकेले तो मैम अब छोड़ दो, अब नहीं हो सकता, दस पंद्रह दिन बचे हुए हैं, पेपर स्टार्ट होने वाला है, अब हमसे नहीं हो सकता। उसी का सॉल्यूशन लेकर आए हैं हम। आपको कोई स्ट्रेटेजी नहीं बता रहे हैं कि हाँ अभी रिलेशन एंड फंक्शन कर लो, अभी ये कर लो, वो कर लो, ये हम खुद करेंगे, आपको बस फॉलो करना है बच्चा, ठीक है। पेपर के साथ आपका chemistry, physics, English paper start भी हो गया ना, तो आपके लिए हम इतना कर देंगे कि बस एक से डेढ़ घंटा बस हमारा सेशन देख लेना, एक से डेढ़ घंटा, ताकि आपका एक दिन का वो प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाए जो टारगेट में होता है कि आज एटलीस्ट अगर दस बारह भी क्वेश्चन सॉल्व कर लिया ना, तो मैथ्स का थोड़ा सा, हाँ थोड़ा सा तो पढ़ लिया मैथ का, वो करना बस आपको करना कैसे आ जाओ बच्चा। सॉल्यूशन ये है, सॉल्यूशन ये है कि आपकी मैराथन आ रही है मैथ्स की, कंप्लीट चैप्टर की, जितनी भी चैप्टर्स हैं आपके तेरह चैप्टर, सबकी मैराथन एक दिन संडे को आ रही है, जो आने वाला संडे है, चार दिन बाद आज से मैराथन आने वाली। इसमें हम कंप्लीट क्या क्या कराएंगे, मतलब अगर आपको अस्सी में अस्सी लाना है ना, बस आपको इतना करना जो हम आपको यहाँ करा रहे हैं। आपको वीडियोस में चीज़ें देख के सॉल्व करना है, वीडियो देखना है, मतलब हम ये नहीं कहते दस घंटे आप मेरे साथ बस ऐसी फालतू के ऐड रहिए, जुड़े रहिए। आप वीडियो के थ्रू क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, प्रैक्टिस कर लीजिए, एक दिन मैराथन को पूरा दीजिए। हम आपको वो चीज़ आपको सीट प्रोवाइड भी करा देंगे तुरंत, ताकि आप लोगों को नोट्स बनाने की जरूरत ना पड़े, क्योंकि अब नोट्स बनाने का टाइम बिल्कुल भी नहीं है। मैराथन कंप्लीट करवाएंगे एक, इसी संडे को होगा, इसलिए संडे को हमने हाईलाइट करा दिया। क्या करा दिया? संडे को हमने हाईलाइट करा दिया। अब बात करते हैं इसमें कंप्लीट क्या क्या कराएंगे। दस साल का प्रीवियस ईयर जो आपसे अब हो नहीं सकता अगर आप करने बैठोगे तो, पहले बात तो खोजोगे चैप्टर वाइज, फिर सॉल्व करोगे उसे, तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। तो हम आपको चैप्टर वाइज दस साल का पीवाईक्यूज मैराथन में कंप्लीट कराने वाले हैं। दूसरा, ऑल कॉन्सेप्ट, एग्जामिनर का जो फेवरेट कॉन्सेप्ट होता है ना, पहले वो पढ़ेंगे, फिर जितने भी कॉन्सेप्ट हमारे एग्जाम में आने वाले हैं चैप्टर से रिलेटेड, हम उसी दिन कंप्लीट करा देंगे चैप्टर वाइज। तीसरा, सैंपल पेपर के क्वेश्चन भी हम सॉल्व करा देंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या हो सकता है हम ये भी करा देंगे। और लास्ट हमारा एनसीईआरटी के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सब नहीं करा सकते अब, अब मैराथन है दस बारह घंटे का तो सब तो नहीं करा सकते, पर हाँ इतना करा देंगे कि अस्सी में से seventy seven, seventy nine, seventy eight marks का तो हम करा ही देंगे। अब आते हैं क्या इस मैराथन के बाद बच्चे, जब हम मैराथन स्टार्ट कराएंगे ना, तो जो फर्स्ट मैराथन होगी आपकी ये वाली, इस मैराथन में आपका, अब हम यहाँ करा देते हैं, जो फर्स्ट मैराथन होगी ना, इसमें जब हम स्टार्ट कराएंगे इनिशियली हम बेसिक बच्चों को ये बोलते हैं कि जब बच्चा मैराथन या कभी भी मैथ्स पढ़ना शुरू कर रहा है ना, तो पहले वो नॉन कैलकुलस पढ़ ले जो पैंतालीस मार्क्स वाला है, फिर कैलकुलस, क्योंकि वो टफ होता है। पर जब मैराथन करेंगे ना तो पहले कैलकुलस कंप्लीट करेंगे, क्या करेंगे, कैलकुलस करेंगे। कितने मार्क्स का, 35, क्योंकि कैलकुलस थोड़ा टफ लगता है, ठीक है। और अगर हम इसको मैराथन के एंड में रखेंगे ना तो फिर बच्चे बोर हो जाएंगे और वो डिस्ट्रैक्शन आना शुरू हो जाता है कि भाई अब तो टफ आ गया, अभी तो ईजी चल रहा था, अभी टफ आ गया। तो पहले हम कैलकुलस कंप्लीट करेंगे 35 मार्क्स। उसके बाद क्या करेंगे हम, नॉन कैलकुलस जो है हमारा, कितने मार्क्स, 45 मार्क्स, उसी दिन मैराथन में ही कंप्लीट कराएंगे। पहले हम 35 मार्क्स कंप्लीट करेंगे, फिर हम 45 मार्क्स ये कंप्लीट करने वाले हैं 80 मार्क्स का। अब बात करते हैं मैम दूसरा क्या है बच्चा, एक मैराथन तो आएगा ही, एग्जाम से पहले हम 3 मैराथन लेकर आएंगे। 2 मैराथन आपका और होगा, जिसमें पहला मैराथन जो ये वाला होगा ये होगा 45 मार्क्स का, और ये वाला जो होगा ये कितने का होगा, 35। हम अलग अलग भी लेकर आएंगे 35 मार्क्स, मतलब जिसको बस ये है कि मैम बस पास ही होना है, अब कुछ नहीं करना मेरे को, बस ऐसा कर दो बस पास हो जाए। तो जो जिसको बस पास होना है ना, कोई एक मैराथन देख ले अच्छे से, क्वेश्चन को थोड़ा सा प्रैक्टिस कर ले और पेपर देने चला जाए, वो पास हो जाएगा। भाई देखना दोनों ही है, ऐसा नहीं कि मैम ने बोला तो एक ही देख के जाएंगे, दोनों देख लेना, लेकिन हाँ जिसको बस पास ही होना है रोग आके बस वो एक देख ले चला जाए। अभी वाईटी पे हमारा क्लास खत्म हो गया, कल लास्ट है, मतलब हमारे वाईटी पे जो भी चल रहा था वो खत्म हो गया अभी। अब उसकी जगह पे मॉर्निंग में आपकी एक वाईटी पे बैच लेकर आने वाले हैं हम, उसमें क्या कराने वाले, rapid fire question practice series कराने वाले हैं, मतलब कि पेपर तक उस पर वो क्वेश्चन डेली, यहीं से आपका ड्यूरिंग एग्जामिनेशन जो आपकी केमिस्ट्री है, फिजिक्स जो एग्जाम चल रहा है बच्चा, उसमें भी आप अगर एक डेढ़ घंटा भी अगर हमारे सेशन को दे रहे हो, देख रहे हो, प्रैक्टिस कर ले रहे हो, तो आपका डेली का जो टास्क होगा ना वो पूरा हो जाएगा कि हाँ चलो आज मैंने मैथ्स में मैम ने 10 क्वेश्चन करा दिए, 15 क्वेश्चन करा दिए, तो मेरा 10-15 क्वेश्चन का प्रैक्टिस हो गया, रिवीजन चल रहा है, तो रिवीजन यहाँ से हो जाएगा। यहाँ से क्या होगा बच्चा आपका, यहाँ से आपका रिवीजन हो जाएगा। बिकॉज अब टाइम नहीं है ना आपके पास कि आप रिवीजन करो, नोट्स बनाओ, रिवीजन करो, प्रैक्टिस करो, नहीं है। तो यहाँ से आपका प्रैक्टिस और क्या हो जाएगा, प्रैक्टिस प्लस रिवीजन हो जाएगा, practice plus revision plus practice, ये हो जाएगा। यहाँ से तीन चीजें कवर हुई। लास्ट में जो कराने वाले हैं फाइनल रिवीजन, अंतिम वार भी कह लो इसको, जिस दिन फिजिक्स का पेपर खत्म होगा उस दिन शाम से लेके शाम से लेके मैथ्स के पेपर के मॉर्निंग तक हम आपको प्रैक्टिस कराने वाले हैं क्वेश्चंस के, जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो बोर्ड में आने वाले हैं इस बार। तो इतना करना है आपको, ये चार चीज़, तीन मैराथन, एक जो सीरीज चलने वाली है मॉर्निंग में वाईटी की वो, दूसरी जो आपका ये फाइनल जो है 5 से लेके 9 के बीच का ये करना, भाई इतना बस कर लो, गारंटीड मैं आपको लिख के देती हूँ, 80 में से कुछ नहीं आएगा ना तो 75 तो करके ही आओगे। मतलब जब आप पेपर देने बैठोगे ना तो लगेगा कि हाँ इतना ये वाला क्वेश्चन तो मैंने देखा हुआ है, करके आए हो, प्रैक्टिस किया हुआ है, बस आपको थोड़ा सा उसमें जाके सॉल्व करके आ जाना है।
ये मेरी गारंटी है आप लोगों को। मुझे किसी भी पेपर का, किसी भी एग्जाम का नहीं पता। मैथ्स की प्रैक्टिस मैं कराऊंगी बिकॉज मुझे पता है कि आपके पास टाइम नहीं है अब कि अब आप कहीं से खोज के प्रैक्टिस करो, ये करो, वो करो, वो सब मैं कराने वाली हूँ। प्रैक्टिस भी हम कराएंगे, रिवीजन भी हम कराएंगे, ए टू जेड। जिसने अभी स्टार्ट भी नहीं किया ना, अगर वो भी अभी स्टार्ट कर रहा है ना, तो उसका भी सेवेंटी प्लस मार्क्स तो आना ही आना है। तो अगर मैं रेडी हूँ तो उम्मीद करती हूँ कि आप सब रेडी हो गए। और प्लीज़ कमेंट में सब लिख देना कि सब मैराथन्स के लिए या जितने भी हमारे ये चार टास्क हैं मेजर, जो मैंने आप लोगों के लिए डिज़ाइन किया हुआ है खुद से मेहनत कर करके कि हाँ करना कैसे, कराना कैसे, तो मैंने अगर डिज़ाइन किया तो आप लोग रेडी हो, प्लीज़ कमेंट कर देना, क्योंकि अच्छा लगता है सेशन स्टार्ट होने से पहले अगर आपका इतना सारा चीज़ें हमें मिल जाए, प्यार मिल जाए, सपोर्ट मिल जाए, बच्चे साथ हो, तो मुझे भी स्टार्ट करने में चीज़ों को बहुत अच्छा लगेगा कि हाँ मतलब एटलीस्ट मेरे बच्चे तो मेरे साथ हैं यार, आप लोगों को साथ होना ही पड़ेगा। तो अभी जो टेंशन था अस्सी वाला, अस्सी खत्म हुआ कुछ, मैम ने कुछ दे दिया अभी, तो सब रेडी हो। और एक और बात, थोड़ा सा नींद कम कर दो, थोड़ा सा एफर्ट डालना शुरू कर दो, बिकॉज आई नीड, मुझे ज़रूरत है। आप लोगों को है, है कि नहीं मुझे नहीं पता, बस मुझे ज़रूरत है आप लोगों की, ताकि आप लोगों का रिजल्ट सुधारा जा सके। थैंक यू सो मच। अब काम पे मिलते हैं, हम भी और आप भी अपने अपने काम पे, मतलब हम यहाँ पे और आप लोग वहाँ बैठ के। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखो।